अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हमारा आज का जो टॉपिक है वो है INCRIMINATING QUESTION। आज के इस लेक्चर के अंदर हम आर्टिकल 15 कानून शहादत ऑर्डर डिस्कस करेंगे 1984। INCRIMINATING QUESTION क्या होता है, सबसे पहले हम ये देखते हैं INCRIMINATING की मीनिंग क्या है। एक्चुअली जो INCRIMINATING QUESTION है, क्वेश्चन का मतलब सवाल, ऐसा सवाल गवाही के दौरान, ऐसा सवाल जो गवाह को मुजरिम बना दे। It means के ड्यूरिंग ट्रायल अगर किसी विटनेस से ये पूछा जाए कि आप उस टाइम पे at the time of occasion, उस ट्रांजैक्शन के दौरान आप उस टाइम पे उस जगह पे क्या कर रहे थे, और अगर वो जवाब दे, उसके जवाब की वजह से वो ख़ुद ही मुजरिम बन जाए, उसको कहते हैं INCRIMINATING QUESTION। हम INCRIMINATING जो क्वेश्चन है ये क्या है, ये भी एक प्रिविलेज कम्युनिकेशन में काउंट होता है, क्योंकि हम प्रीवियसली डिस्कस कर रहे थे कि आर्टिकल 4 से लेके 15 तक आपके क्या चलेंगे, प्रिविलेज कम्युनिकेशन। लेकिन INCRIMINATING QUESTION को डिस्कस करने से पहले हम इसको रिलेट करेंगे किसके साथ, article 13 constitution of Pakistan. Article 13 constitution of Pakistan क्या कहता है, वो हमें ये कहता है कि no person, no one shall be compelled to become his own witness. किसी भी गवाह को मजबूर, किसी भी शख्स को मजबूर नहीं किया जा सकता कि वो अपने ज़ात के ख़िलाफ़ गवाही दे। लेकिन आर्टिकल 15 क्या कह रहा है कि ऐसी गवाही जो आपको खुद ही मुजरिम बना दे। इसको थोड़ा डिस्कस करते हैं कि फंडा जो no person can be compelled to be, no person can be compelled to become his own witness. किसी को मजबूर नहीं किया जा सकता कि वो अपनी ज़ात के ख़िलाफ़ गवाही दे। आर्टिकल 13 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, जो कि आर्टिकल 13 किस में काउंट होता है, आपका फंडामेंटल राइट्स में। अगर किसी शख्स को मजबूर किया जाता है कि वो अपनी ज़ात के ख़िलाफ़ गवाही दे तो वो क्या किया जा रहा है, फंडामेंटल राइट की वायलेशन हो रही है। अब अगर हम बात करें if someone take object, देखें आर्टिकल 15 एप्लीकेबल कब होगा कि जब अगर कोई शख्स ऑब्जेक्ट करे कि मुझे प्रिविलेज तो दिया जा रहा है, मुझे आर्टिकल 15 के तहत प्रिविलेज हासिल है कि मैं अपनी ज़ात के ख़िलाफ़ गवाही नहीं दे सकता। लेकिन अगर कोई भी शख्स ऑब्जेक्ट ना करे, किसी भी शख्स से ये पूछा जाए कि आप मिसाल के तौर पे हमारे पास है ए और बी, ए ने बी का मर्डर किया, अब यहाँ पर एक्स क्या करता है, एक्स ये कहता है कि मैंने ए को बी को मारते हुए देखा, एक्स कहता है कि मैंने ए को बी का मर्डर करते हुए देखा। अब जो ट्रांजैक्शन का टाइम था, मर्डर का टाइम था, वो था रात के एक बजे और मर्डर कहाँ हुआ? घर के अंदर। अब एक्स से ये पूछा जाता है, आप ये बताएँ कि आप उस टाइम पे इसके घर में कर क्या रहे थे, क्योंकि आपका कोई रिलेशन तो नहीं है ए के साथ, आप क्या कर रहे थे उस टाइम पे? तो एक्स कहता है कि मैं वहाँ पर चोरी करने गया था, या एक्स कोई बहाना बनाता है, लेकिन वकील उसको ये कह देता है कि आप वहाँ चोरी करने गए थे या नहीं, और वो कहता है हाँ मैं चोरी करने गया था। देखिए, अगर वो यहाँ पर जो सवाल उससे पूछा जा रहा है उसका दुरुस्त जवाब दे रहा है और वो कह रहा है कि हाँ मैं वहाँ पर चोरी करने गया था, और वो ऑब्जेक्ट नहीं करता, आर्टिकल 13 की प्रोटेक्शन नहीं लेता, तो उसको जो है उसकी गवाही जो INCRIMINATING QUESTION है वो यहाँ पर फॉल नहीं करेगी। बेसिकली आर्टिकल 15 का प्रिविलेज वो कब ले सकता है? आर्टिकल 15 कानून शहादत ऑर्डर का प्रिविलेज उसको तब मिलेगा जब वो वहाँ उसका एडवोकेट वहाँ पर ऑब्जेक्ट कर दे कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान और आर्टिकल 15 ये कहता है कि किसी भी शख्स को उसकी ज़ात के ख़िलाफ़ गवाही नहीं दी जा सकती। उसके बाद जो नेक्स्ट है हमारे पास, विदाउट टेकिंग द ऑब्जेक्शन, अगर कोई भी शख्स जो है ऑब्जेक्ट नहीं करता फिर वहाँ पर कोई भी प्रोटेक्शन उसको नहीं मिलेगी। अब अगर हम आर्टिकल 15 ऑफ कानून शहादत ऑर्डर को रीड आउट करें तो वो कहता है a witness shall not be excused from answering any question as to any matter relevant to the matter in issue or any suit or in any civil or criminal. यहाँ पर आपने ये याद रखनी है कि ये सिविल पर भी एप्लीकेबल है, क्रिमिनल प्रोसीडिंग पर भी एप्लीकेबल है। On the ground that the answer to such question will criminate or may end directly or indirectly to criminate, यानी कि डायरेक्टली या इनडायरेक्टली वो उसको मुजरिम बना दे उसके सवाल के जवाब, यानी कि उसका जो सवाल है वो उसका सवाल का जवाब ही उसको मुजरिम बना रहा है। तो यहाँ पर जब भी कोई भी ऐसी गवाही होगी जहाँ पर गवाही की वजह से वो गवाह खुद ही मुजरिम बन जाए, तो आर्टिकल 15 ये कहता है कि कोई भी ऐसी गवाही नहीं दी जा सकती। लेकिन अगर कोई ऑब्जेक्शन नहीं लेता उसकी तो फिर उसकी जो गवाही है वो उसको इंक्रिमिनेट कर सकती है। अब यहाँ पर थोड़ा इसको अगर हम डिटेल में पढ़ें तो आर्टिकल 15, आर्टिकल 15 के अंदर जो फंडम, ये आपका जो प्रिविलेज कम्युनिकेशन है, प्रिविलेज कम्युनिकेशन के अंदर जो आपने एक और पॉइंट याद रखते हैं कि इसका ऑब्जेक्ट क्या है। इसका ऑब्जेक्ट यानी कि अगर किसी शख्स से ये पूछा जाए कि आप रात के 2 बजे वहाँ क्या करने गए थे, क्या आपने शराब पी हुई थी? अब अगर वो ये कह दे कि हाँ मैंने शराब पी हुई थी, उस पर 3 और 4 का चार्ज लग जाएगा हदूद का।
लेकिन उसके सवाल का जवाब ये देना कि हाँ मैंने शराब पी हुई थी, कोर्ट उससे इस वजह से पूछ रही है, उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न ये ताकि क्योंकि किस कोई भी शख्स अगर गवाही देता है तो वो अपने होश हवास में उस वक्त था या नहीं था, ये भी कोर्ट देखती है। इस वजह से कोर्ट की इंटेंशन ये है उसका उससे ये सवाल पूछने की। दूसरी बात ये कि अगर कोई शख्स गवाही दे रहा है और उसके ही गवाह ने उसको मुजरिम बना दिया तो उसकी जो गवाही है उस गवाही को आगे चल के जो है किसी और प्रोसीडिंग में उसको एक्सेप्टेबल नहीं करार दिया जा सकता। मिसाल के तौर पे अगर कोई शख्स ये कह दे कि हाँ मैं वहाँ चोरी करने गया था, तो उस वक्त भी उसको सज़ा नहीं हो सकती और आगे जब उसका सेपरेट ट्रायल चलेगा, चोरी का मुकदमा चलेगा, वहाँ पर यह गवाही एक्सेप्टेबल नहीं होगी अगर उसने ऑब्जेक्ट किया है तो। अगर उसने ऑब्जेक्ट नहीं किया फिर ये गवाही वहाँ पर एक्सेप्टेबल हो सकती है। दूसरी बात यह कि अगर कोई शख्स परजरी करता है, कोर्ट में झूठी गवाही देता है, फिर वहाँ पर उसको सज़ा हो सकती है। ऐसा नहीं है कि उसको प्रिविलेज मिल गया और वो झूठी गवाही दे तब भी एक्सेप्टेबल है। अगर वो झूठी गवाही देता है तो वहाँ पर उसको सज़ा मिलेगी। ये हमने डिस्कस किया आर्टिकल 15 INCRIMINATING QUESTION। होपफुली आपको समझ में आ चुका होगा आज का लेक्चर। Thank you, that's all.